नमस्कार दोस्तों, Manu's creative garden में आपका स्वागत है। उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे और अपने gardening के कामों में व्यस्त होंगे। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये मेरे spider plants देखिए, जो कि मैंने ये फ्री के ही तैयार किए हैं। ये मैं एक प्लांट नर्सरी से लाई थी और उस एक प्लांट से मैंने काफ़ी सारे प्लांट्स अपनी गार्डन में बना लिए हैं। बहुत ही आसान और इजी तरीके से ये प्रोपोगेट हो जाते हैं। ये देखिए, एक प्लांट मेरा ये लगा हुआ है और काफ़ी सारे इसमें बेबी प्लांट्स निकले हुए हैं दोस्तों, जो कि मैं अब आपको दिखाऊँगी किस तरह से उन्हें अलग करके लगाऊँगी। ये देखिए, ये झूला प्लांटर है और इस झूले प्लांटर में भी मैंने इसके बेबी प्लांट्स लगा रखे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि किस तरह से हम एक प्लांट से फ्री के ही प्लांट्स तैयार कर सकते हैं। और ये मेरी बालकोनी गार्डन में है, ये जो हैंगिंग बास्केट है और इसमें भी मैंने ये spider plants लगा रखा है और इसके भी काफ़ी सारे बेबी प्लांट्स से मैंने कई सारे बना रखे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले तरीका तो ये है कि जब इसकी काफ़ी बड़ी स्टिक्स हो जाएं और काफ़ी बड़े से ये बेबी प्लांट्स हो जाएं तो आप इस तरह से भी लगा सकते हैं। एक छोटे डिब्बे में इसी के प्लांटर के पास रख के उसमें आप कोकोपीट डालिए और कोकोपीट डालने के बाद दोस्तों, ये जो इसके बेबी प्लांट्स हैं, ये इसमें आप सिर्फ रखने से ही इसकी रूट्स डेवलप हो जाती हैं। लेकिन हाँ, इसमें थोड़ा हल्का हल्का मॉइस्चर ज़रूर बना रहना चाहिए। बहुत ही प्यारा और सुंदर एयर प्यूरीफाइंग ये प्लांट है दोस्तों, और ये घर में लगा हुआ भी काफ़ी सुंदर लगता है और इससे हमारे गार्डन में काफ़ी अच्छा रौनक आ जाती है और ये फुहारे की तरह प्लांट्स लगते हैं। और इस तरह से ये सारे बेबी प्लांट्स इस कोकोपीट में आप इस तरह से रख कर थोड़ा सा इसको अंदर दबा दीजिए और उसके बाद इसमें जब रूट्स डेवलप हो जाएं, जब आप इन्हें अलग पोट में लगा सकते हैं। दोस्तों, ये प्लांट होता है जो ये हवा में जो हार्मफुल केमिकल मौजूद होते हैं उनको ये रिमूव करता है और इसे घर में लगाना भी काफ़ी शुभ माना जाता है। तो दोस्तों, एक तरीका तो ये है कि जब इसमें रूट्स आ जाएं इन्हें आप अलग करके लगा सकते हैं। और दोस्तों, दूसरा तरीका भी मैं आपको बताऊंगी और चलिए आपको लेके चलती हूँ अपने टेरेस गार्डन पर, जहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से मैं ये फ्री का ही खाद, सोयल और फ्री की gardening हम करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये मेरे गार्डन का वेस्ट है। सारा कचरा मैं इकट्ठा कर लेती हूँ अपने गार्डन का, क्योंकि ये मेरे पोट भरने के काम आता है। ये मिट्टी मैंने चार दिन पहले धूप में अच्छे से सुखा ली थी। इसमें मैंने दो मुट्ठी नीम खली डाली है और अब इसमें मैं थोड़ी सी कोकोपीट डालूंगी। कोकोपीट इसलिए डालूंगी क्योंकि ये बेबी प्लांट हैं और इसमें जब रूट्स निकलेंगी तो उन्हें निकलने में आसानी रहेगी और सॉफ्ट मिट्टी रहेगी, वेल ड्रेन रहेगी, तो काफ़ी जल्दी इसमें रूट्स डेवलप होंगे।
सॉरी दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से मैंने इस मिट्टी को मिक्स कर लिया है और नीम खली इसमें इसलिए मिलाई है ताकि इसमें फंगस वगैरह ना लगे। और ये देखिए दोस्तों, ये फ्री के ही प्लांटर हैं मेरे, पिछले साल की ये मेरी मटकी थी जिसका मैंने रीयूज़ किया है और इसमें थोड़ा सा डिज़ाइन डालकर ये मैंने फ्री के ही प्लांटर बनाए हैं। ये देखिए दोस्तों, और काफ़ी दिन तक ये प्लांटर हमारे चल जाते हैं। और इसमें सबसे नीचे होल किया, होल करने के बाद इसमें एक ठीकरी रखी। उसके बाद जो मेरा गार्डन का वेस्ट था दोस्तों, उसे मैंने आधे से ज़्यादा इसमें भर लिया और भरने के बाद थोड़ी सी इसमें मिट्टी डाल दी और फिर से मैंने ये वेस्ट डाल दिया। दोस्तों हमारे गार्डन में से जितना भी वेस्ट निकलता है, सूखी पत्तियाँ, टहनी और फूल, इस तरह से दोस्तों ये काफ़ी अच्छा इनका कंपोस्ट बन के तैयार हो जाता है। और जब तक ये बेबी प्लांट बड़े होंगे और इनकी रूट्स नीचे तक पहुँचेंगी तब तक ये कंपोस्ट बन चुका होगा। तो इस तरह से दोस्तों मिट्टी हमारी फ्री की हो जाती है, क्योंकि पुराने गमले की मिट्टी है। और इसको मैंने धूप में सुखाकर फिर से रिचार्ज कर लिया और इसमें मैंने थोड़ा सा ये नीम खली मिलाई और फिर ये देखे, ये जो मैं वेस्ट किचन उसका सॉरी गार्डन का इसमें भर रही हूँ, ये कंपोस्ट फ्री का ही बन जाएगा और ऊपर से ये मिट्टी और प्लांटर्स मेरे फ्री के हो गए। और जो प्लांट्स में मैं लगाऊँगी वो भी मैं आपको दिखाऊँगी, वो भी मेरे फ्री के हैं। तो दोस्तों अगर हमें इतना सब कुछ हमें फ्री का ही थोड़ी मेहनत करने से अपने गार्डन में मिल जाता है तो दोस्तों gardening करने में क्या जाता है। तो अगर आप gardening के शौकीन हैं और आपको प्लांट्स पसंद हैं तो दोस्तों इस तरह से ही फ्री की gardening कीजिए। और मेरी ये चार मटकी थी, चारों को मैंने इस तरह से ठीकरी से इनके होल को कवर कर दिया और इसके बाद फिर से मैंने इसमें ये गार्डन का वेस्ट भर लिया। और इसी तरह से दोस्तों मेरे गार्डन में जो बड़े-बड़े कंटेनर हैं और जो ये आ, वेस्ट मटेरियल के जो मैंने ग्रो बैग बना रखे हैं, ये मैं इसी तरह से भरती हूँ। कुछ मेरा किचन वेस्ट हो जाता है, कुछ मेरा ये गार्डन की सूखी पत्तियाँ हो जाती हैं और ये मिट्टी हो जाती है। और इस तरह से दोस्तों मैंने ये जो चारों मटकियाँ थी इनको मैंने इस तरह से मिट्टी से और ये जो वेस्ट है इससे मैंने इनको भर लिया। और इसमें आप नेट का टुकड़ा भी लगा सकते हैं, मेरे पास ये नेट का टुकड़ा था। ये जो पुरानी मच्छरदानी होती है दोस्तों, इसे बिल्कुल मत फेंकिए, ये वेस्ट बिल्कुल नहीं है। gardening में ये बहुत काम की है, क्योंकि इस नेट के टुकड़े हमारे बहुत काम के आते हैं। ये पोट में नीचे बिछाने के काम आते हैं, जिसमें हमारी मिट्टी वेल ड्रेन होती है और हमारा जो पानी होता है वो सोयल में होल्ड नहीं रहता है। इस तरह से दोस्तों इसको भी मैंने भर लिया और चारों मटकियाँ मैंने इस तरह से मिट्टी से भर ली। और अब मिट्टी से भरने के बाद दोस्तों मैं इनमें थोड़ी थोड़ी कोकोपीट डालूँगी। कोकोपीट डालने का यही रीज़न है कि जो ये बेबी प्लांट है इनमें रूट्स अच्छे से डेवलप होंगी दोस्तों और मिट्टी बिल्कुल वेल ड्रेन और हल्की बनेगी।
ये देखिए दोस्तों, चारों मटकियों में मैंने दो दो मुट्ठी ये कोकोपीट मिक्स कर दिया है। और अब इसके बाद मैं आपको प्लांट्स दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों, मेरे spider plants में काफ़ी दिनों से ये बेबी प्लांट्स स्टिक निकली हुई थी और ये काफ़ी बड़ी बड़ी हो गई थी। सबसे पहले दोस्तों अपने प्रूनर को सैनिटाइज़ कीजिए या आप तेज़ आँच पे थोड़ा सा इसे गर्म भी कर सकते हैं अगर आपके पास ऐसा कुछ डिटोल वगैरह नहीं है। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से मैं ये सब बेबी प्लांट्स अलग कर लूँगी। मैं अपने गार्डन में दोस्तों फ्री के ही प्लांट्स तैयार करती हूँ कटिंग के द्वारा और जो नीचे से बेबी प्लांट्स निकलते हैं उनके द्वारा भी। तो दोस्तों अपने गार्डन में एक से दस प्लांट बनाइए, इसी तरह से ग्रीनरी को बढ़ाइए और बहुत ही आसान तरीके से दोस्तों अब ये इनकी ग्रोथ हो जाएगी। और इस तरह से एक प्लांट से ही काफ़ी सारे हमें प्लांट्स मिल जाते हैं। और पहले भी मैं इस प्लांट से ये फ्री के बेबी प्लांट ले चुकी हूँ और काफ़ी सारे मैंने आपको दिखाए हैं जो मैंने अपने गार्डन में लगा रखे हैं। और इनकी बहुत ही प्यारी हैंगिंग बास्केट बन के तैयार होती है दोस्तों। और बहुत ही अच्छा बेस्ट प्लांट है ये हैंगिंग बास्केट का। और पानी की रिक्वायरमेंट भी इसको बहुत कम होती है। तो बहुत हार्डी प्लांट है, कम केयर में एक हमारी सुंदर हैंगिंग बास्केट तैयार हो जाती है दोस्तों। और एक से हम दस बास्केट तैयार कर सकते हैं। तो हुए ना हमारे फ्री के प्लांट्स। और अगर आप ये प्लांट्स नर्सरी से लेने जाते हैं तो दोस्तों पचास साठ से कम का तो ये प्लांट आता नहीं है। ये देखिए मैंने सारे इस तरह से ये बेबी प्लांट्स निकाल कर अलग कर लिए। और अब आपको करना क्या है, आप एक एलोवेरा का जो प्लांट्स है उसका एक एलोवेरा जेल के लिए एक उसका पीस कट कर लीजिए। और दोस्तों एलोवेरा का प्लांट भी आपके गार्डन में ज़रूर होना चाहिए, बहुत ही काम का ये प्लांट होता है। और इस तरह से मैंने एलोवेरा जेल इस तरह से लगा कर इसके जो ये नीचे रूट्स हैं और इसमें मैंने ये प्लांट्स लगा दिया। और इस मटकी में, मटकी प्लांटर में दोस्तों ये जब प्लांट बड़ा हो जाएगा तो काफ़ी खूबसूरत ये प्लांट्स लगेंगे। ये देखिए दोस्तों चारों प्लांटर, मटकी प्लांटर में मैंने फ्री के ही ये प्लांट लगाए हैं और फ्री की मेरी सोयल है और फ्री का ये मेरा नीचे कंपोस्ट तैयार हो जाएगा और फ्री के ये मेरे प्लांटर्स हैं। तो दोस्तों अगर हमें शौक़ है तो इतना मुश्किल भी नहीं है gardening का काम करना, gardening करना। और दोस्तों देखो मेहनत तो हर काम में लगती है, बिना मेहनत तो कुछ भी काम नहीं होता है। तो इससे घर में दोस्तों पॉजिटिविटी भी आती है और इसे शुभ प्लांट भी मानते हैं। तो आप इस प्लांट को अपने घर में ज़रूर लगाइए, अपने गार्डन में ऐड कीजिए। और इस तरह से और भी बहुत सारे प्लांट्स हैं जिनके हम बेबी प्लांट से कई सारे प्लांट्स बना सकते हैं।
और इसमें दोस्तों पानी बहुत कम दीजिए, जब भी पानी दीजिए जब इसकी मिट्टी ड्राई हो जाए। अब प्लांट्स लगाने के बाद मैं इनमें एक बार अच्छे से पानी दे दूँगी और उसके बाद आठ दस आठ दस दिन बाद जब इनकी मिट्टी पूरी सूख जाएगी, जब मैं इनमें पानी दूँगी। और ध्यान रहे दोस्तों, जब आप ये प्लांट्स, बेबी प्लांट्स लगाते हैं तो इन्हें शेडी एरिया में रखें, तेज़ धूप में इन्हें बिल्कुल ना रखें। लेकिन अब सर्दियाँ आ रही हैं तो इनको हल, हल्की हल्की धूप की ज़रूरत है, तो सुबह की इन्हें थोड़ा सा हम सनलाइट दे सकते हैं और वो भी अभी तीन चार दिन हमें ये छाया में रखने हैं जब तक इनमें अच्छे से रूट डेवलप नहीं होती है। तो ये देखिए दोस्तों, कितने आसान तरीके से मैंने ये चार मेरे प्लांट्स, चार पांच प्लांट्स मेरे ये तैयार हो गए हैं। और ये एक साथ रखने पर गार्डन में भी काफ़ी खूबसूरत लगेंगे। ये देखिए दोस्तों, तीन मटकी में मैंने ये प्लांट लगा लिया है और अब जो ये चौथी है प्लांटर, इसमें भी मैं यही प्लांट लगाऊंगी। और लगाने के बाद दोस्तों मैंने इनमें अच्छे से पानी दे दिया है। और इस तरह से दोस्तों मैंने ये फ्री की gardening की। आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching. Happy gardening.